दोस्तों आज के इस वीडियो में atarax 25 mg tablet का यूजेस, डोजेस, प्राइस और ये tablet यूज़ करने से क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकता है, यही सारे बातें इस वीडियो में करने वाला हूं। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो कहना चाहूँगा ये Atarax tablet किसी डॉक्टर के सलाह से ही यूज़ करना चाहिए और ये tablet ज़्यादातर मेडिकल शॉप या केमिस्ट्री शॉप में बहुत ही आसानी से मिल जाती है। और अगर हम बात करें इसका कंपनी की तो दोस्तों doctor Reddy's laboratories limited company ने लाती है इस tablet को। और अगर हम बात करें इसका एमआरपी की तो दोस्तों 15 tablet का एक स्टेप होता है, एक स्टेप का कीमत है सतहत्तर रुपये, सेवेंटी सेवन रुपीज़ ओनली और ये कीमत फ्लक्चुएट होते रहते हैं। और अगर हम कंटेंट्स की बात करें तो दोस्तों इस tablet में जो कंटेंट्स का इस्तेमाल किया गया है वो है hydroxyzine hydrochloride tablets I P twenty five M G, जो कि इस tablet का यूज़ होता है जैसे कि मतली या उल्टी या किसी भी तरीके का खुजली, इसके अलावा टेंशन या टेंशन के कारण नींद ना आना, इन सभी प्रॉब्लम से राहत पाने के लिए यूज़ की जाती है ये Atarax 25 mg tablet. और अगर हम बात करें ये Atarax 25 mg tablet use करने का क्या डोज होना चाहिए तो दोस्तों ज़्यादातर एडल्ट के लिए सुबह शाम खाना खाने के बाद एक एक tablet प्रिस्क्राइब करते हैं डॉक्टर। और अगर हम बात करें ये Atarax 25 mg tablet use करने से क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकता है तो दोस्तों इस tablet का कई साइड इफेक्ट है, जैसे कि चक्कर आना या सर दर्द महसूस होना या मुंह सूखना, इनमें से कोई भी प्रॉब्लम दिखाई दे सकता है यदि पेशेंट को यह tablet सूट ना करे तो। यदि आपको ये Atarax 25 mg tablet use करने से कोई भी साइड इफेक्ट दिखाई दे या गंभीर कोई समस्या हो तो आप इस tablet का इस्तेमाल ना कीजिए और तुरंत किसी डॉक्टर से संपर्क कीजिए। तो दोस्तों यही था Atarax 25 mg tablet को लेकर कुछ जानकारी। वीडियो पसंद आने पर लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।